आज हमने एक साल की बच्ची के लिए frock बनाया है। किस तरीके से बनाया है इसकी वीडियो शुरू करेंगे। दस लाइन हमने बीच में सफ़ेद कलर से बिन लिया है। दस लाइन की हमने बेल्ट बना दी। अब यहाँ से हम फंदे बढ़ाएँगे। अब frock को घेर में लाएँगे। यहाँ पर दस फंदे बिन लिए हमने, ये एक लाइन हमने इस ऊन से बिन लिया है, पूरी एक लाइन। अब फंदे बढ़ाएँगे इस तरीके से, धागा पीछे कर लिया है, एक फंदा ये बिन लेंगे, एक जाली आ गई यहाँ पे, फिर फंदा पीछे करेंगे, एक जाली फिर आ गई, यानी कि दो फंदे हमारे यहाँ पे बढ़ गए। अब दस फंदे हम बिन लेंगे। एक हमने जाली के साथ बिन दिया है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे हमने बिन लिए। फिर उसी तरीके से एक जाली ये आ गई, फिर पीछे करेंगे धागा, एक जाली ये आ गई, दो फंदे हमारे बढ़ गए, जाली, फिर दस फंदे फिर बिन लेंगे। फिर इसी तरीके से फिर दो जाली आएंगी, पूरी सिलाई इसी तरीके से बिन लेंगे। पूरी लाइन में हमने दस फंदे बिन के फिर दो दो जाली निकाली है। अब दूसरी लाइन में ये हमने जाली बनाई थी, एक ये जाली है, एक ये जाली है, तो जाली का फंदा हम बिन लेंगे। ये फंदा हमने बिन लिया। इसके बाद फिर यहाँ पर जाली बनेगी, जिस तरीके से हमने पहले बनाई थी। जाली आ गई, एक फंदा बढ़ गया। फिर यहाँ पर फिर उसी तरीके से जाली आ गई, एक फंदा बढ़ गया।
पहले लाइन में हमने ये दस फंदे बीच में बिने थे, अब बारह हो जाएँगे क्योंकि एक जाली से यहाँ पर बढ़ा था हमारा फंदा, एक यहाँ पर बढ़ जाएगा, तो दो फंदे हमारे बढ़ जाएँगे। अब बारह फंदे बिनेंगे, बारह फंदे के बाद फिर जाली आएगी, फिर उसके बाद अगली लाइन में चौदह फंदे आ जाएँगे, चौदह फंदे बिनेंगे, फिर जाली आएँगी दो। इसी तरीके से हम तीन लाइन बिन लेंगे। तीन तीन जालियाँ हमने ये निकाल ली हैं। पहली लाइन में ये निकाली, दूसरी में ये निकाल दी, अब ये तीसरी लाइन जाली का फंदा है एक, साथ में एक जाली और निकल रही, ये जाली निकाल दी, ये सीधा फंदा, फिर एक, फिर जाली, तीन तीन जाली हमारी निकल गई है। ये लाइन को हमको तीन जाली वाली पूरी कर लेनी है। इसके बाद सीधा सीधा उल्टा सीधा बिन लेना है। बेल्ट बनाने के बाद हमने पाँच इंच नीचे को बिन लिया है। अब जिस तरीके से हमने ये जाली से यहाँ फंदे बढ़ाए, इसी तरीके से नीचे भी बढ़ा लेंगे। एक लाइन हमने सफ़ेद धागे से ये बिन लिया है। दस फंदे ये बिन लिए हैं। इसके बाद यहाँ से जाली निकालेंगे इस तरीके से, एक जाली ये आ गई, फिर एक जाली ये बन गई, दो जाली आ गई, एक फंदा ये बिन लिया है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे बिन लिए हैं। फिर इसी तरीके से एक जाली फिर निकाल लेंगे, एक जाली फिर आ गई, दो जाली यहाँ पर निकाल दी, फिर दस फंदे फिर बिन लेंगे, फिर दो जाली निकालेंगे। अब यहाँ नीचे को उल्टा उल्टा बिनेंगे। पहली लाइन में दस फंदे बिनने के बाद जाली निकालेंगे, दूसरी लाइन में बारह फंदा बिनने के बाद जाली निकालेंगे, तीसरी लाइन में चौदह फंदे बिनने के बाद जाली निकालेंगे। सेम इसी तरीके से जिस तरीके से हमने ऊपर जाली निकाली थी, तीन बार जाली निकालेंगे और बाकी उल्टा उल्टा बिन लेंगे।
आठ लाइन हमने ये बिन लिया है। अब ये फंदों को हम बंद कर देंगे। एक फंदा बिनेंगे, दो फंदे बिन लिए, पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से ले लेंगे इस तरीके से। फिर एक फंदा बिनेंगे, फिर पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर ले लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से फंदे ये बंद होते रहेंगे। पूरी गोलाई के फंदे हम बंद कर लेंगे। पूरे फंदे हमने ये बंद कर दिए हैं। बिना सिलाई किए हुए हमने ये frock बना लिया है। अब ये जो हमने आस्तीन के लिए फंदे बंद किए थे, अब इन फंदों को हम उठा लेंगे सिलाई में इस तरीके से। अब ये ऊन को हम खिसकाते जाएंगे इस तरीके से और फंदे हम अपनी सिलाई में लेते रहेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से पूरे फंदे हम सिलाई में ले लेंगे। पूरे फंदे हमने ये सिलाई में ले लिए हैं। अब एक सिलाई हम इसे उल्टा उल्टा बीन लेंगे इस तरीके से। पूरी लाइन यहाँ तक बीन लेंगे। एक सिलाई हमने बीन लिया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे हमने ये बिन लिए हैं। पांच फंदे बिनने के बाद हम जाली निकालेंगे। जिस तरीके से नीचे हमने दस फंदे के बाद ये जाली निकाली थी, तीन लाइन में तीन जाली निकाली है, सेम उसी तरीके से यहाँ भी करेंगे। यहाँ दस फंदे बिनने के बाद जाली निकाली थी और यहाँ पांच फंदे बिनने के बाद हम जाली निकाल लेंगे।
जाली निकाल ली, फिर जाली निकाल लेंगे, दो जाली निकाल ली, फिर पांच फंदे बिनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, फिर यहाँ पर फिर जाली निकाल। सिर्फ हमको आस्तीन में पांच फंदों के बाद जाली निकालनी है और करना इसी तरीके से है जिस तरीके से हमने नीचे किया। तीन जाली निकाली है, पहली लाइन में, दूसरी लाइन में और तीसरी लाइन में, और इसके बाद उल्टा उल्टा बिन लिया है। सेम इसी तरीके से यहाँ भी करेंगे, पांच फंदे बिनेंगे, फिर दो जाली, पांच फंदे बिनेंगे, फिर दो जाली, फिर दूसरी दूसरी लाइन में पांच की जगह सात फंदे बिनेंगे, सात फंदे बिनेंगे, फिर जाली, फिर तीसरी लाइन में नौ फंदे बिनेंगे, फिर जाली, उसके बाद उल्टा उल्टा बिन लेंगे। आस्तीन हमने दस लाइन बिन लिया है। अब ये फंदों को हम बंद कर देंगे। एक, दो, दो फंदे बिने, पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से ले लेंगे, फिर एक फंदा बिनेंगे, फिर ये फंदे को इसके ऊपर से ले लेंगे। इसी तरीके से सारे फंदे हम बंद कर लेंगे। पूरे फंदे हमने ये बंद कर लिए हैं। इस तरीके का हमारा आस्तीन बन गया है। सेम इसी तरीके से दूसरा आस्तीन भी हम बना लेंगे। दोनों आस्तीन हमने बना लिए हैं। अब हम कॉलर के लिए यहाँ से फंदे उठाएंगे। यहाँ से धागा लगा लेंगे। पांच फंदे जो हमने काज बटन के लिए इतना हिस्सा हम छोड़ देंगे। यहाँ से फंदे उठाएंगे इस तरीके से, सीधी साइड से उल्टी साइड को उठाएंगे।
इसी तरीके से पूरी गोलाई में फंदे उठा लेंगे इस तरीके से पूरे यहाँ तक, सिर्फ पांच फंदे को ये छोड़ देंगे, यहाँ तक उठाएंगे। फंदे हमने पूरे उठा लिए हैं, सिर्फ पांच फंदे यहाँ पर छोड़ रखे हैं और पांच फंदे यहाँ पर, बाकी पूरे फंदे उठा लिए हैं। एक फंदा बीनेंगे शुरू में तो एक फंदा नीचे से उठा लेंगे, यानी कि एक फंदा यहाँ पर बढ़ गया। फिर इसको बीन लेंगे। एक फंदा बीना, एक फंदा नीचे से उठा लिया, यानी कि एक फंदा यहाँ पर हमने बढ़ा लिया है। बाकी पूरी लाइन बीन लेंगे उल्टी उल्टी, फिर पूरी लाइन उल्टी उल्टी बीन लेंगे। फिर इधर को आएंगे इस तरीके से, पहला फंदा बीनेंगे, यहाँ पर एक फंदा फिर बढ़ा लेंगे, फिर पूरी उल्टी उल्टी लाइन बीन लेंगे, फिर यहाँ से एक फंदा फिर बढ़ा लेंगे। इसी तरीके से ऊपर को उल्टा उल्टा बीनते रहेंगे। इतना कॉलर हमने ये बना लिया है। अभी तक हम फंदे यहाँ से बढ़ा रहे थे। पहला फंदा ये ले लिया, धागा आगे करेंगे, यहाँ पर दो का एक कर लेंगे, दो फंदे हैं, दो का एक कर लिया, यानी कि एक फंदा यहाँ पर हमने कम कर लिया। बाकी उल्टा उल्टा पूरी लाइन बिन लेंगे। फिर सेम इसी तरीके से इधर से करेंगे। कॉलर हमने चार इंच बीन लिया है। एक बार इधर से फंदा कम कर लिया, एक बार इधर से, फिर दोबारा एक बार इधर से, एक बार इधर से, यानी कि दो फंदे यहाँ से कम हो गए, दो फंदे इधर से कम हो गए। अब इन फंदों को हम बंद कर देंगे। कॉलर हमारा पूरा हो गया। एक फंदा उतारा, धागा आगे, एक फंदा बीन लिया, फिर पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से ले लेंगे, फिर एक फंदा बीनेंगे, फिर इसके ऊपर से इसे ले लेंगे पीछे वाले फंदे को, फिर एक फंदा बीनेंगे, फिर पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से ले लेंगे। इस तरीके से हमारे फंदे बंद होते रहेंगे। इसी तरीके से पूरे फंदे हम बंद कर देंगे। कॉलर के फंदे हमने पूरे बंद कर दिए हैं। अब इस तरीके से ये हमने काज बनाए हैं, दो काज बना रखे हैं, तो यहाँ पर दो बटन लगा लेंगे। इस तरीके से हमारा कॉलर पूरा हो गया है। हमने यहाँ पे दो बटन लगा लिए हैं। frock हमारा पूरा हो गया है। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।